शिमला जिला का रामपूर भाषबा आम ग्रामिन गरीब लोगों की समस्याओं को सुनने और उनके निदान के लिए सज़ेग हो गया है इसे के चलते जन संपर्क अब्यान आरम किया है पार्टी के लोग ग्राम केंदर तक जाकर बैटकों का दोर चला रहे हैं इस तरहां ग्रामिन दूर दराज में बैटे लोगों को कौन जी समस्याओं हैं सरकार की योजनाओं का लाब मिल रहा है इस पर भी ध्यान के इंद्रित के जा रहा है ताकि लोगों की शिकायतों और समस्याओं का समयबत घर दोर पर निराकर्ण हो जो मामले सरकार के ध्यान में लाने के उन्हें सरकार तक पहुंचाया जाएगा जिसके साथ साथ लोगों को आने बले पंचायती राज संस्ता के चुनाव को देखते हुए आज से ही संगटन को मजबूत करने के लिए कहा जा रहा है ताकि पंचायती राज संस्ताओं के चुन प्राम केंदर तक जाकर लोगों की समस्याई सुनने के साथ उनका निराकर्ण करना पार्टी का मकसिद है जो मामले सरकार तक पहुंचाए जाने हैं उन्हें भी आगे ले जाये जाएगा ताकि इस में पर उनका निप्टान हो सके उन्होंने कहा कि इस तरह के अभ्यान में लो जो हमारे ग्राम केंदर की सरचना है उसके इसाथ से हर ग्राम केंदर में जाकर वहां के जो हमारे कार करता है और वहां के जो हमारे रामपूर की जनता है उस ग्राम केंदर की जनता है उन्हों सब को साथ बिठाकर हमारे एक मकसद है कि जो लोग अपनी समस्याउं को लेकर क प्रित्याशी ब्रिजलाल ने बताय कि जिला परशद बार्ट स्तरिय बैठे का आयजन किया गया इसमें सैंक्रोन लोगों ने हिस्सा लिया उनका मक्सिद है कि गरीब असहाय लोगों को उनके घर द्वार पर जाकर समस्याय सुने और उनका मोके पर ही निदान किया जाए आज जिला परशद वाल्ड जाकडी जिसका मैं परभारी हूँ का दोरा भारतिय जनता पाईटी मंडल रामपुर के समानी अद्यक्ष बीम सैंठाकुर का किया गया यहां सेंखणों लोग उपस्चित थे और बड़ा सफल कारेक्रम रहा इस दोरे का तातपरे जो गरीब लोग है मेलाए है असाय लोग है उनकी समस्या को घर द्वार जाकर भारतिय जनता पाईटी मंडल सुन रहा है और सात में जिन लोगों की समस्या आ रही है उनका भी स्थल परी निप्टारा किया जा रहा है और यह बड़ा सफल कारेक्रम है जिला परशद बाड जाकरी का यह आज अंतिम दिन है इसके बाद अभी सनारसा में भी कारेक्रम है